देखो यारों, एक जमाना था जब इस्लामिक साम्राज्य दुनिया भर में छाया हुआ था। ये वो दौर था जब इस्लामिक साम्राज्य ने अपनी ताकत और प्रभाव से पूरी दुनिया को प्रभावित किया। ये कहानी है उस दौर की जब इस्लाम ने साइंस, आर्ट्स और नॉलेज में कमाल का योगदान दिया। इस्लामिक विद्वानों ने ज्ञान के हर क्षेत्र में अपनी छाप छोड़ी और दुनिया को नई दिशा दी। चलिए शुरू करते हैं सातवीं सदी से, जब पैगंबर मोहम्मद ने इस्लाम की बुनियाद रखी। उन्होंने एक नए धर्म की नींव रखी जिसने अरब के रेगिस्तान से निकलकर पूरी दुनिया में अपनी पहचान बनाई। उनके बाद आए खलीफा और देखते ही देखते इस्लामिक साम्राज्य अरब से निकलकर तीन महाद्वीपों तक फैल गया। खलीफाओं ने इस्लामिक साम्राज्य को संगठित किया और इसे एक महान शक्ति बनाया। जानते हो, बगदाद, जिसे ज्ञान का खजाना कहा जाता था, इसी इस्लामिक गोल्डन एज का सेंटर था। यहाँ पर विद्वानों ने विज्ञान, गणित और साहित्य में अद्वितीय योगदान दिया। यहीं से आए वो मैथ विजर्ड्स और साइंटिस्ट्स जिन्होंने दुनिया को जीरो का तोहफा दिया। जी हाँ, जीरो का कॉन्सेप्ट जिसने गणित को एक नई दिशा दी, इसी दौर में विकसित हुआ। अल ख्वारिज्मी, जिनके नाम से अल्गोरिज्म बना, वो भी इसी दौर के थे। उन्होंने गणित और खगोल विज्ञान में महत्वपूर्ण योगदान दिया, जिससे आज की आधुनिक तकनीक संभव हो सकी। लेकिन बात सिर्फ मैथ्स और साइंस की नहीं थी। इस्लामिक संस्कृति ने कला और वास्तुकला में भी अद्वितीय योगदान दिया। इस्लामिक आर्किटेक्चर ने भी दुनिया को हिलाकर रख दिया। ताजमहल, अलहमरा, कुतुब मीनार जैसी इमारतें जिनकी खूबसूरती आज भी दीवाना बनाती है, इसी कल्चर की देन है। इन इमारतों की डिजाइन और निर्माण कला ने वास्तुकला के क्षेत्र में नए मानदंड स्थापित किए। इनकी सुंदरता और भव्यता आज भी लोगों को मंत्रमुग्ध कर देती है। और हां, लिटरेचर और आर्ट्स की बात करें तो फारसी के वो मशहूर शायर रूमी, जिनकी कविताएँ आज भी पढ़ी जाती हैं, वो भी इसी युग के थे। उनकी कविताओं ने प्रेम और आध्यात्मिकता को एक नई ऊंचाई दी। लेकिन इस्लामिक हिस्ट्री में सिर्फ सुनहरा दौर ही नहीं था। इस्लामिक साम्राज्य को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा। झगड़े और लड़ाइयां भी हुईं, जैसे क्रूसेड्स और मंगोल हमले। इन संघर्षों ने इस्लामिक साम्राज्य को कमजोर किया, लेकिन इसे पूरी तरह से खत्म नहीं कर सके। लेकिन इन मुश्किलों के बावजूद इस्लामिक संस्कृति ने अपना दमखम बरकरार रखा और हर फील्ड में अपना झंडा गाड़ा।
इस्लामिक संस्कृति ने अपनी पहचान को बनाए रखा और समय के साथ और भी समृद्ध हुई। आज जब हम इस्लामिक HISTORY पर नजर डालते हैं तो ये हमें सोचने पर मजबूर करता है कि कैसे ज्ञान, कला और विज्ञान मिलकर दुनिया बदल सकते हैं। इस्लामिक इतिहास हमें सिखाता है कि कैसे एक सभ्यता ने अपने ज्ञान और संस्कृति से दुनिया को प्रभावित किया। तो दोस्तों, ये थी इस्लामिक इतिहास की एक झलक। उम्मीद है कि आपको ये सफर पसंद आया होगा और आपने इस्लामिक इतिहास के बारे में कुछ नया सीखा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। आपके सपोर्ट से हमें और भी बेहतरीन कंटेंट बनाने की प्रेरणा मिलती है। और हां, बेल आइकॉन दबाना मत भूलना ताकि हमारी अगली वीडियो मिस न हो। शुक्रिया। अगली बार फिर मिलेंगे एक नई और रोमांचक कहानी के साथ।